नमस्कार मित्रों, मैं लगबग 13 साल के आयू से वैम कर रहा हूँ यानि कि लगबग 7 वी कक्षा से मैं वैम कर रहा हूँ और लगबग 6 साल तक मैं केवल घर पर ही वैम कर रहा था 6 सालों तक मैंने कभी भी कोई जीम जॉइन नहीं की थी और जैसे कि आपने देखा मैं बहुत ज़दा पतला था 12 वी कक्षा के बाद भी लगबग मेरा वजन के ओल 50 किलो के करीब था मुझे बहुत सरे कमेंट्स आते हैं कि मैं बहुत ज़दा पतला हूँ मैं वजन कैसे बढ़ा सकता हूँ या फिर इसे कौन सी चीज कहूँ जिससे मेरा वजन बढ़े या फिर कौन सा वयम करूँ जिससे आसानी से वजन बढ़े तो आज मैं आपको मेरा स्वयम कानुभो बताता हूँ एक किस प्रकार से मैंने मेरा वजन धिरी धिरी बढ़ाया और उसके साथे साथ मेरी ताकत भी बढ़ाई तो वजन बढ़ाने के लिए ताकत बढ़ाने के लिए सबसे महतोपूर्ण बात मुझे ये लगती है वो है अनुशासन यानि की डिसिप्लेन अगर आप में अनुशासन नहीं है तो आप नियमित रुप से आच्छा वैम नहीं कर पाओगे और जो चीज़े आपके शरीर के लिए जरूरी है महतोपूर्ण है वो चीज़े आप बिलकुल भी नहीं खाओगे और फिर कुछ दिन वैम करोगे कुछ दिन आच्छा खाना खाओगे लेकिन कुछ दिन वाद फिर से चोड़ दोगे वजन बढ़ाने के लिए या फिर कम करने के लिए ताकत बढ़ाने के लिए या फिर कोई भी चीज़ जीवन में पाने के लिए आपका अनुशासन के बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और जीवन में अनुशासन लाने के लिए कुछ चीज़े बहुत ज़्यादा मदद करती हैं जिसे खेल चाहे कोई टीम स्पोर्ट हो या फिर इंडिविजुल गेम हो आपका बड़ी के लिए खोको के लिए कुछती के लिए मार्शल आर्ट से किये या फिर कोई भी खेल हो जो भी आपको पसंद है उसे खेलिए चाहे मज़े के लिए खेलिए या फिर प्रोपेशनल बनने के लिए खेलिए लेकिन कोई भी खेल जरूर के लिए खेल के साथ बहुत सारा ट्रैवल भी कीजिए नई नई जगाओं पर घुमने जाईए नई लोगों से मिलिए पाड़ों में जाईए रस्तों में घुमिए जितनी नई चीते सिख सकते हो उतनी नई चीज़ों को सिखे जानिए इन सभी चीज़ों का जो महतो है वो आपके जीवन के अंतिम ख्षन तक आपका साथ देने वाला है क्योंकि चाहे जीवन में कितना ही मोटिवेशन ले लो कितनी बाते सुन लो, कितनी बाते पढ़लो अगर आपके पास अनुशासन नहीं है डिसिप्लिन नहीं है तो वो बाते केवल दो महीनों तक आपके साथ रहने वाली है कुछ दिनों बात वो motivation चला जाएगा आप फिर उस बातों को छोड़ देंगे लेकिन एक बार आपने अपने जीवन में अनुशासन ला लिया, discipline ला लिया तो वो चीज आपके जीवन से कभी भी जा नहीं सकती है फिर आप जो ठान लेते हो, वो ही करके रहते हो चाहे उसमें कितना ही समय लग जाए अभी घर पर रेकर ही कि उनकों से वयम हमें करने चाहिए जिनसे वजन बढ़ने में मदद हो, वो देखते हैं अपर बोड़ी के muscles बढ़ाने के लिए, ताकत बढ़ाने के लिए हमें दंड सिखना है जो भी नए बच्चे हैं, जिने शुरुआत करनी है वयम की दंड नहीं कर पाते हैं, वो इस प्रकार से आधी दंड लगाए गुटनों पर रहकर गुटनों पर रहकर, जब भी आप 20 दंड आसानी से लगाने लग जाओ तब आपको इस प्रकार से पूरी तरह से दंड लगाना है यहाँ पे शुरुआत में आपको रेपिडिशन के बल दस से बारा रखनी हैं और दो या तीन ही सेट लगाने हैं हर हफ्ठे या फिर हर दो तीन हफ्टे में आपको रेपिडिशन बढाते जाने हैं और प्रयत्न करना है कि 20 repetitions लगा पाएं और जब भी आप साधरन दंड 20 repetitions बहुती आसनी से लगाने लग जाओ तब आपको साधरन दंड पेरों को उपर रख कर करना है जिससे हमारे chest, shoulder और triceps और ज़्यादा काम करते है पर एक बात को आपको धहन में रखना है ये सब दंड आपको एक मेने, दो मेने, छे मेने, एक साल नहीं करने है ये आपको सालों साल तक करते रहना है और इसमें आपको दिर दिरे progress भी करनी है इस प्रकार से पेर उपर रख कर दंड लगाना भी आसन हो जाए उसमें भी आपको 20-20 repetition आने लग जाए तब आप राममूर्थी दंड लगाना शुरू कीजिए राममूर्थी दंड साधरन दंड के जैसा ही होता है लेकिन इसमें जैसे नीचे जाते हैं वेसे ही वापस भी आते है तो ये साधरन दंड से ज़्यादा फायदा करता है राममूर्थी दंड इस प्रकार से आपको दिरी दिरी आग आगे प्रोग्रेस करते जाना है इससे आपके चेस्ट, शोल्डर और ट्राइसेप्स की साइज बहुत ज़ादा बढ़ती रहेगी इसके बाद हम बैक और बैसेप्स की साइज बढ़ाने के लिए एक्ससाइज देखते हैं घर पर रेकर बैक और बैसेप्स के एक्ससाइज के लिए बहुत कर्म एक्ससाइज हैं जैसे की रसी चड़ना, पुलप्स लगाना या फिर रोज करना उसमें से पुलप्स लगाना हर किसी को नहीं आता है इस वज़ा से किसी रोप को या फिर दंडी को पकड़ कर इस प्रकार से रोज आपको करने हैं इससे आपकी back strong होगी और आप आसानी से रस्य चड़ पाओगे या फिर pull-ups लगा पाओगे pull-ups लगाना या फिर रस्य चड़ना आपके back और biceps के लिए एक complete workout के जैसा ही है यह आपकी शक्ति तो बढ़ाते ही है लेकिन साथ साथ में आपके back और biceps की size भी बहुत ज़्यादा बढ़ाते है यहाँ पे आपको दंड हफते में 3-4 बार करने है पुल अपस कापको हफते में 2-3 बार करना है इसके बाद पेरों की ताकत बढ़ाने के लिए और size बढ़ाने के लिए सबसे बढ़िया है साथरन बेटक जब साथरन बेटक आपको 20-30 repetitions बहुत ज़्यादा आसानी से लगने लग जाए तब आप इस प्रकार से पहलवानी बेटक लगाना शुरू कर दीजे रेकोर्ड्स की और गलूट्स की size बढ़ाने के लिए पहलवानी बेटक और साथरन बेटक बहुत ही उत्तम है पहलवानी बेटक के साथ साथ हमें हनुमान बेटक का भी अभ्यास कर रहा है अनुमान बेटक से हमारे पेरों की mobility और flexibility और balance बहुत ही ज़ाद आच्छे से बढ़ता है ताकद, stamina और balance इन तीनों को बढ़ाने के लिए अनुमान बेटक बहुत ही उत्तम है इन दोनों बेटक के repetitions हमें दस से शुरू करने हैं और फिरे देरे देरे बढ़ाते जाकर 50-60 या फिर उससे आगे भी ले जा सकते हैं और sets हमें 2-5 sets रखने हैं हफते में एक या दो बार और पेर दुखना जब बंध हो जाए तब आप हफते में 3-4 बार भी बेटक लगा सकते हो इसके साथ-साथ आपको अलग-अलग activities भी सिखना चाहिए इसमें आपके body को अलग-अलग challenge मिले और challenge मिलने से ही आपके body बढ़ती है आपका mind बढ़ता है हमारे आजवाजो में ऐसे बहुत सारे exercises होती है जो हम हर रोज करते भी हैं बहुत सारे वजन होते हैं उनका हम उठाते भी हैं ऐसे बहुत सारी चीजों के तरफ हमें ध्यान रखना है और उन सभी चीजों को try करते रहना है दंड के या फिर बेटक के बहुत सारे प्रकार है उनको भी आपको try करते रहना है जैसे की मिश्र दंड, हनुमान दंड, रुच्चिक दंड, पार्शो दंड इन सब की वीडियोज मैंने इस चानल पर डाली हुई हैं आप उन्हें जरूर देखिए पैम के बाद हम आहर के बारे में देखते हैं हमें वजन बढ़ाने के लिए दूद का उपयोग निश्चिति करना चाहिए क्योंकि दूद में हमारे शरीक के लिए आवशक ऐसे बहुत सारे घटक होते हैं इसमें प्रोटीन है, फैट से, काब्स है, मिनरल से, कैल्शियम है बहुत सारे शरीक के लिए आवशक ऐसे विटामिन्स भी है तो दिन में दो से चार बार हमें दूद पीना ही पीना चाहिए उसके साथ हो सके तो आपको बदाम, काजू या फिर ड्राइफूट्स रखने हैं अगर ना हो तो मुंख वली भी खा सकते हो उसके साथ साथ जो भी डाले हैं चैना, राजमा, ऐसी चीजों को भी आपके आहर मेर आपको रखना है और साथी साथ केले या फिर कोई भी आपके पसंद का फल आपको दिन में दो तीन बार तो रखना ही चाहिए आपको ये वीडियो किसे लगी ये मुझे नेजे कमेंट्स में ज़रू बताएए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं अगली वीडियो में जैश्री राम